दोस्तों, पुराणों में कलयुग के अंतिम चरण में भगवान विष्णु द्वारा मानव अवतार लेने की भविष्यवाणी की गई है। उनके उस अवतार को Kalki avatar कहा गया है, जो कि श्वेत अश्व पर सवार होंगे। पुराणों के अनुसार अभी कलयुग को शुरू हुए कुछ हजार वर्ष ही व्यतीत हुए हैं, जबकि यह युग चार सौ बत्तीस हजार मानव वर्षों का है। आधुनिक काल गणना के हिसाब से देखा जाए तो कलयुग का प्रारंभ 3102 ईसा पूर्व से हुआ था, जब पांच ग्रह मंगल, बुध, शुक्र, बृहस्पति और शनि मेष राशि पर शून्य डिग्री पर हो गए थे। विद्वानों का मानना है कि अब तक कलयुग के 5124 वर्ष बीत चुके हैं। चार लाख बत्तीस हजार में से 5124 वर्ष घटाने पर चार लाख छब्बीस हजार आठ सौ छिहत्तर वर्ष शेष रह जाते हैं, यानी कलयुग की अभी बहुत अवधि बाकी है। कलयुग का अभी प्रथम चरण ही चल रहा है। हालांकि अभी से जनमानस में Kalki avatar की पूजा, आरती और प्रार्थना होती है। गाजियाबाद के पंडित आचार्य रजनीश त्रिपाठी कहते हैं कि कलयुग को धर्म ग्रंथों में वर्णित सृष्टि चक्र के बाकी तीनों युगों से सबसे निकट माना गया है। इस युग में धर्म का लोप होता है और बुराइयां बढ़ती जाती हैं। इस युग में पृथ्वी पर मनुष्यों से श्रेष्ठ और कोई प्राणी नहीं होते। देव, दानव, यक्ष, गंधर्व इत्यादि पृथ्वी पर वास नहीं करते, अपितु इंसान ही अपने कर्मों के अनुसार इनके रूप में जीवन जीते हैं। इसलिए जब कोई व्यक्ति अच्छे कर्म करता है या जिंदगियां बचाता है तो उसे देवता कह दिया जाता है। वहीं जो बुराइयों में लिप्त रहता है, अहंकारी व पापचारी होता है, उसे राक्षस बता दिया जाता है। जनमानस में बुरे लोगों की तुलना रावण, कंस जैसे राक्षसों से की जाती है। महाभारत में महर्षि वेदव्यास ने कलयुग के बारे में हजारों वर्ष पहले ही भविष्यवाणी कर दी थी। महर्षि के अनुसार इस युग में मनुष्यों में वर्ण और आश्रम संबंधी प्रवृत्ति नहीं होगी, वेदों का पालन करने वाले नहीं रह जाएंगे, यहाँ तक कि विवाह को धर्म नहीं माना जाएगा, शिष्य गुरु के अधीन नहीं रह जाएंगे। ज्यों ज्यों घोर कलयुग आएगा, त्यों त्यों सौराष्ट्र, अवंती, अधीर, शूर, अर्बुद और मालव देश के ब्राह्मण गण संस्कार शून्य हो जाएंगे तथा राजा लोग भी शूद्र हो जाएंगे। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।